नमस्कार साथियों साथियों आज हम बात करेंगे इस पौधे की। ये जो आप सामने देख रहे हैं, ये पौधा इसको कहते हैं devil's Backbone Plant, मतलब शैतान की रीढ़ की हड्डी वाला पौधा। और इसके उगाने और इसके care की आज हम बात करेंगे। तो जहाँ तक मैं अपने अनुभव के अनुसार बताऊँ, ये बड़ा ही इजी ग्रोइंग, लो मेंटेनेंस और बड़ा ही हार्डी सा पौधा है। ये आप ज़मीन में भी उगा सकते हो, आप गमले में भी उगा सकते हो इसको। इसको stem cutting से बड़े आसानी से लगाया जा सकता है। और ये बड़ा ही house plant है, लोकप्रिय house plant है ये, क्योंकि लो मेंटेनेंस वाला पौधा है, इसलिए आसानी से बिगनर भी इसको लगा सकते हैं, कोई लगा लेता है। इसकी care तो बच्चे भी कर सकते हैं। इसे अब कई नामों से पुकारा जाता है। इसे zigzag Plant भी कहते हैं, devil's Backbone Plant तो कहते ही हैं, क्रिसमस मोमबत्ती कहते हैं, bela flower कह देते हैं, जापानी पाइ पाइंसेटिया कह देते हैं, जापानी पाइंसेटिया भी इसको बोलते हैं, इसको red bird bird flower भी बोल देते हैं। तो कई नामों से इसको पुकारा जाता है। और ये इंडोर आउटडोर दोनों में आसानी से हो जाता है। ये ट्रॉपिकल क्षेत्रों का, अमेरिका का ट्रॉपिक, अमेरिका के ट्रॉपिकल जो क्षेत्र है वहाँ का मूल निवासी है। बस ठंड से घबराता है, ठंड से घबराता है और बहुत तेज़ अगर धूप हो जाए, सीधी धूप इस पर पड़ रही है, तब भी थोड़ा सा इसे बेचैनी होती है। बाकी ये कोई शिकायत नहीं करता आपसे, आराम से चलता रहता है। तो मैंने बताया। और एक एक और एक इसकी कटिंग से, stem cutting से इसकी पूरे साल इसे कभी भी लगा सकते हैं। तो ये बड़ा आसान है लगाना इसको, इसकी care भी बहुत आसान है। तो और इसकी हाइट जो है दो तीन फीट लंबा हो जाता है ये। और इसको जब ये ठंड में ना डोरमेंसी में जाता है तो पत्तियाँ गिरा देता है, डंडियाँ सी खड़ी रहती है। हैज में बहुत ही अच्छा चलता है ये पौधा। तो लेकिन इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। और गर्मी में जैसे ये मेरा वाला ये जो पौधा है ना, वो जो मैंने पहले छोटा गमले में दिखाया वो तो रखा है उसमें हमारी ग्रीन नेट के नीचे, और ये धूप में रखा हुआ, तो इसमें थोड़ा सा कलर देखिए अंतर आ जाता है दोनों में, छाया में और धूप में थोड़ा पत्तियों में के कलर में अंतर आ जाता है। तो इसके जो ये फूल भी इसमें आते हैं, लेकिन फूल के लिए इसको नहीं लगाते। इसकी जो पत्तियां हैं ना वेरीगेटेड टाइप, हरे और सफ़ेद पत्ते जो इसमें आते हैं, उसको जो कलर कॉम्बिनेशन है हरे हरे सफ़ेद का, वो बहुत सुंदर लगता है। गर्मी में थोड़ा सा ये गुलाबी से किनारे हो जाते हैं जो देख रहे हैं आप, और ब्राइट इनडायरेक्ट sunlight वैसे इसे बहुत पसंद है। Dry fertile acidic well drained soil इसको पसंद है। तो इसकी जो मिट्टी है ना, इसमें गिल्ले में बैठना पसंद नहीं है। तो इसमें एक बार कस के पानी दे दीजिए, जब मिट्टी अच्छी तरह सूख जाए फिर दोबारा लगाइए। समर में ब्लूमिंग होती है, इसमें सफ़ेद गुलाबी लाल फूल आते हैं। और इसको जब कटिंग लगाएं तो एक ध्यान रखें, इसके जो कटिंग है ना, ऊपर से ऊपर की पाँच छः इंच की किसी भी तने की आप कटिंग काट लीजिए और उसमें हल्की मिट्टी में उसको लगा दीजिए। पानी में भी लगाई जा सकती है, आराम से पानी में भी हो जाती है। तो जब काटते हैं इसमें सफ़ेद एक सैप सा निकलता है, वो थोड़ा विषाक्त होता है सैप जो है, तो वो हाथ पे ना लग जाए ये ध्यान रखना है। दूसरा, इसको हमारे पालतू जो जानवर हैं जैसे बिल्ली है, कुत्ता है, वो ना खा ले, बच्चे ना खा लें इसकी पत्तियाँ वत्तियाँ, तो इसको उनसे थोड़ा सा बचाना होता है। बाकी ये बड़ा ही हार्डी पौधा है और आराम से कभी भी कोई इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है, आराम से हो जाता है। मैंने बताया stem cutting से इसको आप आसानी से बढ़ा सकते हैं। गर्मियाँ इसे बहुत पसंद है, सर्दियाँ डोरमेंसी मैंने बताया डोरमेंसी में जाता है और ग्रोथ नहीं होती और पत्तियाँ गिरा देता है, डंडियाँ सी खड़ी रहती है। हैज में बहुत बढ़िया चलता है और बसंत में फरवरी में फिर से इसमें निकल आती है। अगर इसको बुसी रखना, आप कंटेनर में रख रहे हो और बुसी रखना, तो फरवरी में इसकी pruning कर दीजिए। pruning जितनी अच्छी आप कर देंगे, जो भी शेप साइज इसका चाहते होंगे वैसा ही ये दिखने लगेगा। तो ये वेरीगेटेड लीफ इसकी ग्रीन वाइट ये बड़ी अच्छी लगती हैं। devil's Backbone इसको इस तरह का क्यों इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी जो स्टेम है ना वो जिग जैग टाइप का टेढ़ा मेढ़ा सा वो निकलता है, जैसे बैकबोन की तरह लगता है। और ये जो हमारा है बोनसाई नुमा पौधा है, बड़े अच्छे से इसके साइज शेप हम दे सकते हैं। इसको वेल ड्रेन सॉइल चाहिए, ज़्यादा नमी पसंद नहीं करता। और इसमें सॉइल इसकी बनाने के लिए, वेल ड्रेन करने के लिए, अगर आपकी क्ले या गार्डन सॉइल क्ले टाइप का है, कुछ चिकनी मिट्टी टाइप है, तो उसमें कंपोस्ट और सैंड मिला लीजिए, तो उससे वेल ड्रेन हो जाएगी। और ब्राइट इनडायरेक्ट sunlight में इसको रखिए। इसकी ठंड में या बहुत ज़्यादा गर्मी में जब ये कुछ थोड़ा सा परेशानी महसूस करता है तो लीफ कर्ल करने लगती है। डायरेक्ट sunlight इसको बहुत डायरेक्ट फुल सन इसको डायरेक्ट sunlight बहुत अच्छी पसंद नहीं है। और इसमें खाद की अगर बात करें तो लिक्विड fertilizer जो हम बना के वर्मी कंपोस्ट गोबर की सड़ी खाद का वो दे सकते हैं। अन्यथा फरवरी में आप इसके गमले में मिला दीजिए, जब आप pruning कर रहे हैं तभी फरवरी में इसमें मिला दीजिए वर्मी कंपोस्ट या सड़ी हुई गोबर की खाद, तो ये वही इसके काम करती रहती है। लिक्विड fertilizer बीच बीच में देंगे तो बड़ा अच्छा चलता रहेगा। तो ये बहुत ही अच्छा चलता है। तो मैंने बताया ना पाँच छः इंच की अगर इसके ऊपर की कटिंग काट लें और नीचे की पत्तियां हटा दें जो, जो हमें ज़मीन में लगानी है, और जहाँ से सैप निकलता है उसकी जगह पर फफूंदी नाशक लगा दे या एक दो दिन ऐसे ही रख दे जिससे कि उस पर कैलस बन जाए, खुरन सा जम जाए, तो उसके बाद लगा दीजिए, तो ये बहुत ही अच्छा चलता है। तो devil's Backbone का propagation मैंने बताया कि पूरे साल हो सकता है, बस हल्की मिट्टी चाहिए। तो साथियों कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगा तो कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब अभी अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू, नमस्कार दोस्तों, फिर मिलते हैं एक ऐसी अच्छे से सुंदर से वीडियो में। Thank you.